हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को Lightroom cc ऐप के अंदर फ़ोटो एडिट करना बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, क्योंकि सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में। आपको Lightroom ऐप के अंदर फ़ोटो कैसे लेना है, उसे एडिट कैसे करना है और आपको वापस अपने मोबाइल में सेव कैसे करना है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो नोटिफिकेशंस मिलते रहे। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको आपको चले आना है उस Photo पर जिस Photo को आपको Lightroom ऐप के अंदर एडिट करना है। फ़िलहाल मान लीजिए ये Photo हमारी है, हमें इस Photo को Lightroom ऐप के अंदर एडिट करना है। तो एडिट करने के लिए सबसे पहले आपको एक बार इस Photo को शेयर के बटन पर क्लिक करना है। शेयर करने के बाद एक मिलेगा आपको एक ऑप्शन है नीचे यहाँ पर ऐड टू एल आर, तो आपको इस ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे Lightroom ऐप के अंदर जो Photo है वापस से सेव हो जाएगी। अब आपको इस मतलब कि अपनी गैलरी को कट कर देना है और आ जाना है वापस Lightroom ऐप के अंदर। और जैसे आप Lightroom ओपन करेंगे यहाँ पर एक सबसे ऊपर वाला ऑप्शन मिलेगा ऑल फ़ोटोज़। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे हमारी जो Photo है जो भी हमने सेलेक्ट की थी वो आ गई है। तो आपको अपने Photo के ऊपर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको दिखाई देने लगेगा। अब यहाँ पर सबसे पहले अगर आप अपनी Photo को क्रॉप करना चाहें तो पहले ऑप्शन से आप अपनी Photo को एडजस्ट कर सकते हैं। और क्रॉप करने के बाद यहाँ पर आपको एडिटिंग शुरू करनी है यहाँ से लाइट से। लाइट वाले ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक करना है और जो ऊपर वाला ऑप्शन है एक्सपोजर, और इसको आपको थोड़ा सा बढ़ा देना है अपनी Photo पर। तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इतना हमने बढ़ा दिया है। अब यहाँ पर यहाँ पर कॉन्ट्रास्ट है, कॉन्ट्रास्ट को हल्का बढ़ा देना है, हाईलाइट को कम कर देना है, फिर शैडो को भी थोड़ा बढ़ा देना है। और यहाँ से आपको नीचे आना है, वाइट है, वाइट को बढ़ा देना है और ब्लैक को हल्का कम कर देना है। ठीक, इतना काम करना है। अब आप देख पा रहे होंगे पहले हमारी Photo कैसी थी और अब हमारी Photo कैसी बन गई है। ठीक, इतना काम हो गया। अब यहाँ पर आपको नीचे आना है थोड़ा सा, नीचे आपको एक टेम्परेचर का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद मिक्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कई सारे कलर्स हैं। यहाँ पर हमारे देख सकते हैं तीन कलर्स हमारे पास हैं। एक हमारा बैकग्राउंड है जो कि वाइट है और हमारा ब्लैक शर्ट है, ब्लैक हेयर है, और सेकंड वाला हमारा कलर है जो यहाँ पर सेकंड कलर दिया हुआ है वो हमारा फेस का कलर है। ठीक, तो यहाँ पर सबसे पहले रेड कलर है, रेड हमारे मुंह में रहता है तो रेड का जो सेचुरेशन हल्का कम कर देना है। देख देख पा रहे होंगे कम करने पर हल्का फुल्का मुंह पर फ़र्क पड़ रहा है। और सेकंड पर आपको क्लिक करना है। सबसे पहले सेकंड पर क्लिक करने के बाद इसकी सेचुरेशन जो है वो कम कर देनी है और लुमिनस आपको हल्का बढ़ा देना है। ठीक, और अभी इसके बाद आपको क्या करना है, आपको आना है येलो कलर पर, येलो को आपको सेचुरेशन बढ़ा देना है और ह्यू एकदम कम कर देना है। ठीक, अब आना है आपको यहाँ पर नेक्स्ट ग्रीन कलर पर। ग्रीन कलर को आपको एकदम ऊपर वाला ऑप्शन मतलब पीछे खिसका देना है, सेचुरेशन बढ़ा देनी है और लुमिनस जो है हल्का सा इसे आपको कम कर देना है, ठीक। अब देखिए कुछ इस तरह से फ़ोटो लग रही है हमारी। यहाँ पर अब आपको आना है इस कलर पर, आसमानी कलर पर। आसमानी कलर की सेचुरेशन कम कर देनी है, लुमिनस बढ़ा देना है, ठीक। जितने भी आपको कलर मिले सेचुरेशन का कलर कम करनी है, लुमिनेंस बढ़ा देना है और इसके बाद आपको इस फ़ोटो को ऊपर डन कर देना है। डन कर देंगे और इसके बाद देखिए यहाँ पर डिटेल है, डिटेल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर शार्पनिंग मतलब थोड़ा बढ़ाकर डिटेल के जितने भी ऑप्शन हैं इनको नीचे कर देना है, ठीक। नॉइस रिडक्शन बढ़ाया, डिटेल एकदम कम कर दिया। फिर यहाँ पर कलर नॉइस रिडक्शन बढ़ाया, डिटेल कम कर दिया। यानी जितने भी इसमें आपको ऑप्शन मिलेंगे डिटेल कम करना है, स्मूथनेस आपको बढ़ा देना है, ठीक। अब देखिए इतने काम हमारे हो गए। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, एक बार अपनी फ़ोटो पर क्लिक करना है तो फ़ोटो इस तरह से कुछ आ जाएगी आपकी। अब यहाँ पर फ़ोटो पर लॉन्ग टाइप कर किए रहना है और जैसे long type sorry long type करेंगे, देखिए फ़ोटो पहले कैसे थी और अब कैसे बन गई है, ठीक। तो अभी तो थोड़ा सा ही बनी है, अभी से हमें फ़ोटो को और बढ़ाना है, बनाना है। अब इतनी फ़ोटो हमारी बन गई है। यहाँ से आपको क्या करना है, शेयर पर जाना है और शेयर पर जाने के बाद सेव टू डिवाइस कर देना है। और अब आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर save to device and preparing हो रही है और हमारी जो फ़ोटो है लगभग लगभग ये देख सकते हैं हमारे फ़ोन में सेव हो चुकी है। अब आपको अगर आप इसे और भी edit करना चाहें तो आपको इसे आपको edit करना पड़ेगा स्नैपसीड ऐप से। तो फिलहाल इस वीडियो में यही आपको बताना था कि आप Lightroom ऐप से कैसे edit कर सकते हैं फ़ोटो को, तो सो हमें बता दिया। दोस्तों कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। तो मैं मिलूंगा आपको ऐसे किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.